Hello friends, welcome you all at Bankers Link YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में Priority Sector Lending Certificates, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं PSLCs, ये क्या होते हैं और किस तरह से इन पे काम किया जाता है। जैसा कि आप ज़्यादातर जानते हैं कि जो भी कमर्शियल बैंक होते हैं उसमें चाहे प्राइवेट सेक्टर बैंक हो या आपके प्राइवेट सेक्टर के न्यू या ओल्ड बैंक हो या सरकारी बैंक हो, सभी को एक प्रायोरिटी सेक्टर का टारगेट होता है आरबीआई की साइड से, उसको अचीव करना होता है, जो ओवरऑल होता है 40% of previous year adjusted net bank credit का, तो उसको अचीव करना होता है। कभी-कभी क्या है, कुछ बैंक इसको अचीव नहीं कर पाते हैं, कुछ शॉर्टफॉल हो जाता है उनके। मान लीजिए उनको 100 करोड़ अचीव करना था तो उन्होंने मान लीजिए 90 करोड़ अचीव किया है, तो उनको या तो जो रेस्ट 10 करोड़ है वो, अ, आर I D F fund में डालना होगा, या फिर उनके पास ऑप्शन है कि वो Priority Sector Lending Certificate खरीद सकते हैं किसी दूसरे बैंक से जिसने कि ज़्यादा लेंडिंग किया होगा अंडर प्रायोरिटी सेक्टर। तो उसी तरह से ही सर्टिफिकेट्स काम करते हैं। टोटल प्रायोरिटी सेक्टर होता है 40% ऑफ एनबीसी, और फिर उसी का एक पार्ट होता है 18% एग्रीकल्चर, एमएसएमई, माइक्रो में होता है 7.5%, advance to weaker section 10%। इस तरह से मिलके टोटल प्रीवियस एनबीसी का 40% होना चाहिए। तो यहाँ पर देखें तो जो PSLCs हैं वो एक मैकेनिज्म है कि अगर किसी बैंक ने प्रायोरिटी सेक्टर का टारगेट अचीव नहीं किया है तो जो भी शॉर्टफॉल है उतने रुपए का सर्टिफिकेट वो किसी दूसरे बैंक से खरीद सकता है और उसको एक रेगुलेटरी रूप से पूरा कर सकता है और उसका जो टारगेट है वो पूरा मान, माना जाएगा यदि वो Priority Sector Lending Certificate किसी दूसरे बैंक से परचेज कर लेता है। इसको हम ऐसा समझ सकते हैं कि जिस तरह से कार्बन ट्रेडिंग होती है उसी तरह से इन सर्टिफिकेट्स का भी यूज होता है। जैसे कि कार्बन ट्रेडिंग, उसमें क्या होता है कि ज़्यादा पॉल्यूशन करने वाली कंपनी होती है वो पॉल्यूशन फ्री या ग्रीन कंपनी से जो कार्बन क्रेडिट होते हैं उनको परचेस करती है और रेगुलेशन के हिसाब से उस चीज़ को फुलफिल करती है। उसी तरह से ये Priority Sector Lending Certificates भी काम करते हैं। Now different categories under priority sector as per RBI, तो इसमें 8 कैटेगरीज होती हैं जिसमें agriculture, MSME, export credit, education, housing, social infrastructure, renewable energy and others होती हैं। तो ये 8 कैटेगरीज के हिसाब से बैंक को अपना Priority Sector Lending target achieve करना होता है। Now validity of priority lending certificate, तो इसमें सबसे पहले जो भी Priority Sector Lending Certificates होते हैं वो इकतीस मार्च तक ही वैलिड होते हैं और एक तरह से देखा जाए तो वो फर्स्ट अप्रैल को एवरी ईयर एक्सपायर हो जाते हैं। The duration of PSLCs will depend on the date of issue. All P S C P L Cs being valid till इकतीस March and expiring on first April. तो यानी कि अगर कोई भी किसी फाइनेंशियल में आपने P S L priority sector lending certificate खरीदा है तो वो फर्स्ट अप्रैल को एक्सपायर हो जाएगा। Now eligible categories of PSLCs, तो सबसे पहले जो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग सर्टिफिकेट होता है वो जनरल कैटेगरी के लिए होता है, जिसको हम बोलते हैं फोर्टी परसेंट का जो टारगेट होता है अंडर प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग। फिर है स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर के लिए, फिर एग्रीकल्चर के लिए एंड फिर माइक्रो इंटरप्राइजेस के लिए। इन चार कैटेगरीज में जो भी ये सर्टिफिकेट्स इशू होते हैं या परचेज किए जाते हैं। जैसा कि हम जानते हैं, अगर कोई बैंक फोर्टी परसेंट या उससे अधिक टारगेट अचीव करता है तो उसके पास एक्सेस में प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग है। तो जैसे देखा जाए बैंक ए, उसका जो टोटल लोन है वो हंड्रेड करोड़ है और उसने लेंडिंग की है फिफ्टी करोड़ के अंडर प्रायोरिटी सेक्टर, तो उसका जो टारगेट अचीव हुआ वो फिफ्टी परसेंट हुआ, यानी कि उसके पास एक्सेस जो है पी पी एस एल वो टेन करोड़ रुपीज है। यहीं पे जो बैंक बी है उसने जो टोटल लोन्स किए वो फिफ्टी करोड़ किए हैं और जो P priority sector lend lending के जो लोन्स हैं वो फिफ्टीन करोड़ हैं। तो देखा जाए यहाँ पर इसका थर्टी परसेंट ही अचीव हुआ, जो कि एज पर रेगुलेशन फोर्टी परसेंट होना चाहिए। तो यहाँ पर बी बैंक क्या करेगा, जो उसका शॉर्टफॉल है फाइव करोड़ रुपीस का, उतने का सर्टिफिकेट बैंक ऐसे परचेज कर लेगा और इसके बदले में कुछ उसे प्रीमियम या जो भी रेट तय होगा इन दोनों के बीच में वो उसे दे देगा। इस तरह से जो ए ने अधिक प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग किया उसको उसका फायदा मिलता है और बी ने जो कम किया वो उस तरह से दूसरे बैंक से उतने रुपए का सेट। तो इस तरह से देखा जाए तो जो बी का शॉर्टफॉल था टेन परसेंट का, यानी कि फाइव करोड़, तो उतने रुपए का certificate bank B bank ऐसे परचेज कर लेता है और इन दोनों के बीच में जो भी उसका प्राइस या कमीशन तय होता है वो उस हिसाब से एक दूसरे को पे कर देते हैं। तो इस तरह से देखा जाए तो बैंक ए को ये बेनिफिट है कि उसने जो एक्सेस प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग का जो टारगेट है अचीव किया था, तो उसके बदले उससे कुछ प्रीमियम मिल जाता है, कुछ इनकम हो जाती है। और साथ ही साथ जो बैंक बी है उसको भी अगर जो उसका शॉर्टफॉल है तो उसके हिसाब से वो सर्टिफिकेट परचेज कर लेता है और बैंक रेगुलेशन के हिसाब से वो अपना फोर्टी परसेंट का जो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग टारगेट है वो अचीव कर लेता है। देखा जाए तो जो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग सर्टिफिकेट्स की शुरुआत हुई थी वो दो हज़ार पंद्रह में हुई थी। ये इसलिए किया गया कि जो ज़्यादा बैंक अचीव करते हैं तो उनको भी उसका कुछ इंसेंटिव मिले तो उससे उनकी इनकम भी हो जाती है और एक तरह से जो बैंक अचीव नहीं कर पाया उसको भी वो सर्टिफिकेट मिल जाता है, जिससे कि वो रेगुलेटरी हिसाब से अपना टारगेट अचीव माना जाता है।
Friends, thanks for watching this video. अगर आपका इस वीडियो में कोई भी डाउट या कमेंट है तो वो हमें आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर और लाइक भी करें।